नमस्कार दोस्तों, टारगेट विद P S Parihar में आपका स्वागत है। दोस्तों, जैसा कि अभी पाँच तारीख को राजस्थान PCS RAS की परीक्षा हुई थी, तो दोस्तों उसके कट ऑफ के बारे में चर्चा की गई है। तो दोस्तों इसकी जो हेडलाइन है ना कि अब तक की सबसे कम जाएगी कट ऑफ, तो दोस्तों बिल्कुल सही बात है। इस बार राजस्थान PCS की जो कट ऑफ है वो सबसे कम जाने वाली है और दूसरे राज्यों के जो विद्यार्थी हैं उनके भी इस बार ज़्यादा अच्छे चांसेस हैं। तो दोस्तों आइए देखते हैं ऐसा क्यों हो रहा है। दोस्तों आगे बढ़ने से पहले जो नए व्यूअर हैं वो लोग इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आप लोग किसी भी गवर्नमेंट सर्विस की तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों ये चैनल आपके लिए है। सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों ये जो बेल आइकन है इसको क्लिक करना ना भूलें, ताकि जो भी कोई एजुकेशनल वीडियो बनेगा उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। और जिन मित्रों ने पहले से ही इसको सब्सक्राइब किया है तो बहुत बहुत धन्यवाद। हाँ तो दोस्तों मैं बात कर रहा था कि इस बार राजस्थान की कट ऑफ बहुत कम जाने वाली है राजस्थान PCS की। उसके दोस्तों कई सारे बहुत से कारण हैं, जैसे कि आ, उस इस बार जो है पेपर बहुत ही जितने भी क्वेश्चन थे आ, वो काफ़ी कन्फ्यूजन वाले प्रश्न थे। प्रश्न तो छोटे छोटे थे लेकिन सभी प्रश्नों को बहुत घुमा फिरा के पूछा गया था। किसी भी प्रश्न का सटीक आंसर बताना थोड़ा सा मुश्किल था। यानी कुल मिला के ये कह सकते हैं कि पेपर का पैटर्न इस बार का बदला हुआ सा था, तो इसकी वजह से भी लोग बहुत सारे प्रश्नों को सही से नहीं कर पाए। और दूसरी बात यह है कि लगभग 55% विद्यार्थी ही अपीयर हुए हैं। अभी एग्जैक्ट आंकड़ा तो नहीं आया है, लेकिन ऐसा अनुमान है कि पाँच लाख दस हज़ार शायद फार्म पड़े थे और उसमें ढाई लाख के लगभग विद्यार्थियों ने परीक्षा दी है। तो दोस्तों एक ये बात, और मुख्य बात ये है कि इस बार जो राजस्थान स्पेशल के जो प्रश्न आए थे वो बहुत ही टफ थे। सामान्य तौर से राजस्थान या किसी राज्य विशेष के प्रश्न इसलिए पूछे जाते हैं कि आ, उसी राज्य के जो विद्यार्थी हों उनका चयन आसानी से हो जाए और जो अदर स्टेट के होते हैं, जो बाहरी विद्यार्थी होते हैं, तो उनको थोड़ा सा मुश्किल हो। उनको बाहर करने के लिए प्रदेश के जो विशेष प्रश्न होते हैं वो बहुत सारे पूछे जाते हैं। लेकिन समस्या इस बार इसलिए बढ़ गई क्योंकि राजस्थान स्पेशल के जो प्रश्न आए थे, लगभग पचास प्रश्न थे, वो इतने टफ थे कि जो राजस्थान के स्थानीय निवासी थे, स्थानीय विद्यार्थी थे, उनको भी प्रश्न को हल करने में बहुत समस्या हुई। यानी कि चालीस पचास प्रश्नों में मुश्किल से अच्छे से अच्छे विद्यार्थियों ने पंद्रह या सोलह प्रश्न किए होंगे।
और और पाँच छः सात प्रश्न तो अदर स्टेट वाले विद्यार्थियों ने भी किए हैं। तो इसमें ज़्यादा वेरिएशन इस बार नहीं आ पाया है। इसलिए अदर स्टेट के जो राज्य के विद्यार्थी हैं तो उनका भी चयन आराम से प्रारंभिक परीक्षा में हो सकता है। दूसरा कारण ये भी है कि जो अदर स्टेट के विद्यार्थी होते हैं वो जनरल में फाइट करते हैं और राजस्थान PCS में अब पिछले कई दिनों से देखा जा रहा है कि जो जनरल की कट ऑफ है वो सामान्यतः कम जा रही है ओबीसी से। तो दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कि इसकी वर्गवार कट ऑफ की। हाँ तो दोस्तों कुल मिलाकर के 150 प्रश्न थे। एक प्रश्न लगभग 1.33 मार्क्स का था का था, यानी कि एक दशमलव तीन तीन नंबर का। 150 प्रश्न 200 नंबर के थे। तो दोस्तों 50 जो प्रश्न आए थे 150 में राजस्थान स्पेशल के, वो तो इतने टफ थे कुछ कहने को नहीं, मैं पहले ही इसकी व्याख्या कर चुका हूँ। तो इस वजह से मुख्य रूप से 100 प्रश्न थे। तो तो 100 प्रश्नों में अगर माना जाए तो पेपर को पैटर्न को देखते हुए जो कि चेंज हुआ था इस बार, इस वजह से आ, इसकी कट ऑफ जो है जनरल की जा सकती है इस बार बासठ से पैंसठ, क्योंकि पिछली बार का जो हल्का पेपर था उसकी कट ऑफ गई थी सत्तर से अठहत्तर के बीच में थी। और जो ओबीसी की कट ऑफ थी दोस्तों पिछले बार लगभग नब्बे से पंचानवे। राजस्थान में ये देखा जाता है कि प्रारंभिक परीक्षा में, अब तो उत्तर प्रदेश में भी ऐसा हो रहा है कि प्रारंभिक परीक्षा में ओबीसी की कट ऑफ ज़्यादा जाती है जनरल से। तो इसी तरीके से पिछली बार भी लगभग नब्बे पंचानवे ओबीसी के था, तो इस बार ऐसा माना जा रहा है कि ओबीसी की कट ऑफ बहत्तर से पचहत्तर के बीच में होनी चाहिए, यानी कि जिनके पचहत्तर प्रश्न हैं ओबीसी वालों के नंबर हैं, ये प्रश्न नहीं दोस्तों, ये मार्क्स हैं। अगर पचहत्तर मार्क्स हैं आपके तो आप मेंस दे रहे हैं, अगर बहत्तर हैं तो यानी कि आप मेंस देने की लाइन में हैं। और इसी तरीके से जो शेड्यूल कास्ट है, अगर 45 प्रश्न हैं तो दो, दोस्तों उनके अच्छे चांस हैं, और अगर 50 मार्क्स हैं तो वो बिल्कुल लगभग 90% वो उनको मेंस की परीक्षा देनी ही देनी है। तो दोस्तों ये हो गया कैटेगरी वाइज एक्सपेक्टेड यानी अनुमानित कट ऑफ। और दूसरी जो मुख्य बात है कि दोस्तों अगर आप देखिए कट ऑफ तो कुछ भी हो सकता है, ऐसा नहीं है कि इतनी ही जाएगी, इससे दो चार नंबर आगे भी हो सकते हैं, दो चार नंबर कम भी हो सकते हैं, ये अपने अपने आंकड़े हैं। लेकिन दोस्तों ये जो कट ऑफ बताई गई है तीनों वर्गों की, अगर इससे थोड़ा भी आप लोगों का एक दो नंबर आगे पीछे भी है तब भी आप मुख्य परीक्षा की तैयारी करना शुरू कर दें। ऐसा ना हो कि आपका प्री में हो जाए, आप संदेह में रहें और फिर तैयारी करना मुश्किल हो, क्योंकि मेंस का पैटर्न ही अलग है और मेंस मेंस का बहुत ही बड़ा सिलेबस है। तो ठीक है दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया हो तो इसको लाइक करें और जिन विद्यार्थियों ने सब्सक्राइब न किया हो तो दोस्तों इस चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि जो भी कोई एजुकेशनल वीडियो बनेगा तो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा। बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।